पंजाबी उनिविश्टी पटे आला तो जड़े विद्यार थी अडिशनल दा एक्जाम दे रहे ने उना लई ए वीडियो है उस दे नाल नाल री पियर कॉर्सपोंडेंस दे जड़ा डिस्टेंस एजुकेशन ने उना दे विद्यार थी हैं दी डेट शीट वी नाल हन पंज प्राइवेट डिस्टेंस एजुकेशन री एपियर जित्थे प्राइवेट कैंडिडेट लिख्या है उत्ते हो दा मतलब है कि अडिशनल एक्जाम देन वाले विद्यार्थियां ली डेट शीट है इस तो इलावा दूसरी केटागरी जड़े रेगुलर शब लिख्या उना दी डेट शीट है तो तुसी जिते प्राइवेट लिख्या है री पियर लिख्या है जा कॉरस्पोंडन सी सी लिख्या है उसनों क्लिक करना है क्योंकि यह असी गल कर रहे हैं दिसंबर जनवरी पंजाबी उनिविस्टि पत्याला दे एक्जाम दी स्मिस्टर वन भी देख सकते हो यह वीडियो दा फाइदा सिर्फ नहीं होएगा कि तानो डेट शीट पता लग रही है क्योंकि अडिशनल एक्जाम जड़े विद्यारती देर देना चौंदे ने पहला तोड़ा दे कॉस्चन हों देने जहां ए प्रॉबिल्टी उन दिया के क्लैश हो सकत देने जो बीड़ा एक्जाम ओलड़ी दे रहे ने सो एस वीडियो जड़ी है बाद विच वी तोड़े काम आईगी यह देखने कि इना दिना विच नॉर्मली एक्जाम मेरा हुंदा है प्लेटिकल साइंस दा जा जड़ा भी तुसी पर रहा है हिस्ट्री पर रहा है तो कि से उसेम डे बिएड़ दा एक्जाम ना ओंदा होवी तो एडेट शीट हेल्प करेगी डेट क्लैश नूं एस्टिमेट करनली पर यह समझ लगना है कि 100% क्लैश जड़ा है जरूर शोर नहीं होएगा क्योंकि थोड़ी बहुत एक दो तिन दिनांदा फर्क अग्गे-पिछ पैस सकता है अच्छा दूसरा पता लगता है इस वीडियो तो पता लगेगा कि सब्सक्राइब कीड़े दे नॉर्मली अडिशनल एक्जाम हुन देहन हना इस वर एक्जमपल मैं से विच मिल जाएगा सो असी देख देहां पहला इसनों क्लिक किता है बीए सैम वान प्राइ पहला है पाग पहले विच शुरू होएने हां रिवाइज वीडियो इस से लिपाई जा रही है कि पहली डेट शीट थोड़ी चेंज कीती गई है लिखती प्रिख्या है समझ लेना चाहिदा है नोट है कि देता गया कि विचा पेपर सामने ब्रैक्ट विच दरसाएगा नमबर 24 185 इते कंफ्यूजनी होना तो अना एदा कोई लेना देना नहीं है प्राइवेट विद्यार्ते आ है दिस्टेंस अजू किसी विद्यार्तिया लिए है ईहें लिख्या होया है कि अडिशनल रीपियर स्पेशल चांस इंप्रूव्मेंट देव द्यारतिया लिए डेट शीट है चलंत सलेबस से लिखिया है लेकिन अगए जाके कुछ कंफ्यूसन तो नू मिलेगी क्योंकि बार बार लिख्या होगा कि सलेबस और पराना सलेबस इस ले क्रिशधी डिफरेंंट वीडियो तो अड़ी कोई clarity करनी है हना उसी question पुछो के ताम है पादागा मिती है दिन है विशा है स्वेर दा समा है जना दा स्वेर पेपर है शाम दा पेपर है जुरूर देख लेना चाहिदा है एक स्वेर पेपर है सर्दिया हन इसलिए थोड़ा लेट रख्या गया है समा और साड़े बारा वजे तक तिन केंटे दा पेपर है और शाम दा पेपर जिड़ा है यह होएगा डेड़ वजे तो सड़े चार वजे तक तो आठ्ड है नोश वेरे पेपर पब्ली ऑडमिनस्टेशन दा है एथ है पीवी टी जिते लिक्या है अडिशनल व॥गया है tats eye de l favorite टे एसली तरह तरह गाइड कर दिया है सो यह पेपर नाम है नाल लिख्या एक उसी खुद रीड कर सकते हो मेरे खाल जो विजीबिल्टी है कि नहीं नहीं है अच्छा 11 तरीक नूश्वेरे पेपर नहीं है कोई शाम नूँ है इंग्लिष एक कम्मिनिकेशन स्किल्स है पीवेटी इट मेंज अडीशनल वालें दा एक पेपर है सोंबार है तेरा तरीक नूँ बुद्ध वार स्वेरे कोई पेपर नहीं है पंजाबी लाजमी दा है प्राइवेट कैंडिडेट ली है अडीशनल पंजाबी लाजमी मुदल लाग्यान प्राइवेट केंडिडेट ली है उन्हें एडी जे कोई कंफ्यूजन हों दी है यह लग तो कॉशन पुछोगे लग तो पता करके दसांगा फिर पंदरा तरीक नूँ शुक्रवार देखो एक चीज पता लग रही है आठ तरीक नूँ है ग्यारां तरीक नूँ एक चुटी है तीरा तो बाद फिर ठैरा नूँ एक चुटी लग चारह है रूरार्व है रूर्लि इवेलर्पमेंट्मेंटम्यंटर्वी साइदे फिर दानाम फिर कोई प्रनी है शुक्रवार सोटालोजी नां यह चंक है रान तरीक नूसाम वारज़ 2 ऐस कोई ड़नामैं बीए मतलब डिस्टेंस एजुकेशन और प्राइबेट नाल लिख्या हुए है नेक्स्ट है इससे दिन थारां तरीक चल रहे सी थारां तरीक नू शाम नू हिस्ट्री दा पेपर है पेपर नाम की है हिस्ट्री सब्जेक्ट है हिस्ट्री आफ इंडिया अप टो एक हजार लिख्या है प्राइविट केंडिडेट लिए देखो मैं एगाइड किता सी के हिस्ट्री पढ़ना इसली ज्यादा जरूरी है क्योंकि सेंट्र गॉर्मेंट विच जोग्रफी ते हिस्ट्री चो एसस्टी जॉब ले टीचिंग जॉब ली अलीजिबर बनन ले मिनिमम वन ज करना जotháis ओषटी एक जरूर पढ़िए आव वह सो ए स्टेट गोर्नेट टेपी लागु करदा दे ओन्य कर म서 यु عن जादा प्र नोंकरना है दूसरा प्रेफर श्कूल कॉम सब्जेक्ट और तक हैं थारा तरीक न उगया इथे मैथे इन शेमेट इच है मै तेमेटिक्स एक्जाम है नमास लेबस से लिख्या होया है उन ए उना विद्यारति उन पता होएगा कि नमें थे 2022 लेबस दूसरा लिख्या होया है जेची कन्फ्यूजन हों दिया ते वो बचा कोश्चन पुछ सकता है मैथेमेटिक्स पेपर वन है कल्कुलस वन ए अठारा तरीक सोंबार है वी तरीक बुद्ध वार उर्दू ओके और शारी पर लाइं कर लिए संस्कृत पेपर ए आप्शन दो है आप्शन वन आप्शन टू पोईट्री ड्रामा एंड ग्रामर है उपनिशत दर्श दर्शना ए ग्रामर सुपंजा शाम नूपेपर है पंजाबी साहित चोनमा प्राइवेट लिख्या होया है हिंदी आप्शन वन आप्शन टू हिंदी सहित्य दिसंबर दोहजार बीदा स्लेबस है इथे स्लेबस नमा हुएगा इंग्लिश लिट्रेच्चर एं इंट्रोड़क्शन इंट्रोड में प्राइवेट श्लेबस दोहजार बाइदा दिफेंस एंड स्ट्रेजिक स्टडीज वार एंड इट्स वैरियर वेरियस आस्पेक्ट्स दी एंड प्राइवेट एजुकेशन फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन प्राइवेट केंडिडेट ली है अठ तरीक नू है जनवरी ते आ गए हां नमे साल तो बाद चुटियां तो बाद एनिया बाई तो एदा मतलब अठ एक तक ते चुटियां दि अर्थी तरम दिसंबर 2019 दा स्लेबस वोमें स्टेडी जैंडर कंसेप्चुलाइजेशन प्राइवेट कैंडिडेट ली अगए एक चुटियां पाके दस तरीक नू है प्लिटिकल साइंस दा तबला थियूरी है स्लेबस दोजार बाई दा पुलिस एड्मिस्टेशन हाना य डिफरेंट जा पेपर है मेरे कहल बहुत कट विदियार थी होंगे बारा एक नू है एक दिन चुटि पाके लिंग्विस्टिक इंट्रॉड़क्शन तू लेंगवेज सेकेंड है कंप्यूटर साइंस बी अपी थर्ड है सिख स्टडिज सिख तरम अधियन पंदरा तरीक न ऑके दिसंबर दोहजार बाइदा सिलेबस है जे दे ब्रेक्टाइज जेडा लिख्या है सिलेबस ओ होएगा ठारा तरीक नों पर खत्म होरे ने ठारा एक दोहजार चौवी तक मैथेमेटिक्स पेपर 3 लीनियर अल्जैबरा मैथेमेटिक्स पेपर 3 कौाडिनेटर जोमेट कर सकते है एस लए तुसी तुसी याने रहना है चापंपन सब्सक्राइब कर से ल मुद्विन सब्सक्राइब समने लडी नंबर प्राइवेट दरसवांदा है कि प्राइवेट विद्यारतें लिए है सामने दरसवांदा डी इडिस्टिंस एंजूकेशन लिए है दो तरीक दूँ डेट्शिट इशू होई है तो जानकारी मिल दी है कि अगले अडीशनल विद्यारतियाने की गाइडेंस लेनी आए तो ले सकते ने ए सिर्फ प्रिख्या के इंदर ने सिर्फ दिखावांगा मैं तुसी खुद देख सकते हूं नंबर जे जाने नहीं है बरनाला 101 तो शुरू होके ए जा रहे ने के लास्ट तक एक सो एक तो इत मेंस के एक सो चरणवे हैं एक सो चरणवे हैं एक सो चरणवे हैं ठीक सो एसी समवान दी ग्रेजुएशन दी दी दीड़ शीट थैंक यू